हेलो डियर स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब लोग? आई होप कि आप लोग अपनी प्रिपरेशन कंटिन्यू रख रहे होंगे। बहुत दिनों के मतलब बहुत दिनों के बाद हमने लेक्चर अपलोड नहीं किया था इस सीरीज़ का, कंप्यूटर की सीरीज़ का, क्योंकि हम इंटरनेट एक्सेस ना होने की वजह से ये मुश्किलात उठानी पड़ी। तो चलिए आज हम पढ़ते हैं अबाउट computer software. इससे पहले जितने भी लेक्चर्स आप अगर आप देखेंगे प्रीवियस लेक्चर्स में हमने पढ़ा था कंप्यूटर हार्डवेयर तक हमने पढ़ा था। उसके बाद हमारा टॉपिक जो बच रहा था वो था अबाउट सॉफ्टवेयर्स, ठीक है ना। तो चलिए सॉफ्टवेयर में हम पढ़ते हैं और जितना हो सके ये थोड़ा लंबा टॉपिक है, इसको हम दो पार्ट्स में डिवाइड कर सकते हैं। तो चलिए अगर सॉफ्टवेयर की बात करें हम, तो सॉफ्टवेयर आप लोगों को पता है कि जैसे आप लोगों के पास लैपटॉप है या सिंपल ले लो आपके पास फ़ोन है, गैजेट है, ठीक है ना, तो वो भी एक हार्डवेयर ही है, ठीक है ना, वो बिल्कुल हार्डवेयर है। तब क्यों हार्डवेयर है? तब तक वो काम ही नहीं करेगा जब तक ना उसमें सॉफ्टवेयर होंगे। मैंने आपको पहले लेक्चर में बताया था, या वो सिंपल सी डेफिनेशन आप कहते थे कि हार्डवेयर वो चीज़ होता है जिसको हम टच कर सकते हैं, या सॉफ्टवेयर वो जिसको हम टच नहीं कर सकते हैं, ठीक है ना। और एक कंप्यूटर कुछ भी नहीं कर सकता, आपका फ़ोन तब तक ऑन भी नहीं हो सकता है। सपोज़ कर लो आप लोग मार्केट से नया फ़ोन ले लेते हो, जैसे आप नया फ़ोन ले लेते हो तो आप उसको चार्ज रखने के बाद आप उसको ऑन करते हो, तो ऑन करने के लिए भी प्रोग्राम की ज़रूरत पड़ती है, आम ऑन करने के लिए भी सॉफ्टवेयर की ज़रूरत पड़ती है, ठीक है ना। अब ये सॉफ्टवेयर क्या चीज़ है? सपोज़ कर लो मैं आपको कोई काम दे दूँ, ठीक है ना, तो मैं आपको कोई इंस्ट्रक्शन दे दूँ तभी तो आप वो काम करोगे, ठीक है ना। जैसे आप लोगों को account assistant मतलब जे के एस एस बी ने आपको इंस्ट्रक्शन दी है कि ये वाले टॉपिक्स आपको पढ़ने हैं, तो आप बिल्कुल वही टॉपिक पढ़ोगे, ठीक है ना। अगर उन्होंने कुछ और टॉपिक रखे होंगे तो आप वही टॉपिक पढ़ोगे, जो इंस्ट्रक्शंस वो आपको देंगे आपको बिल, बिल्कुल वही उसी इंस्ट्रक्शंस को फॉलो करना है। या एग्ज़ाम के दौरान जो भी इंस्ट्रक्शंस दिए होते हैं, ठीक है ना, रूल्स एंड रेगुलेशंस, तो आप उसी के मुताबिक चलते हो, ठीक है ना, उसी के मुताबिक काम करते हो। तो बिल्कुल वैसा ही कंप्यूटर एक हार्डवेयर, जो कंप्यूटर है वो बिल्कुल एक हार्डवेयर है, ठीक है ना। लेकिन सॉफ्टवेयर क्या है? सॉफ्टवेयर मान लो एक इंस्ट्रक्शन है, ठीक है ना, जो उसको कहती है कि ऐसा काम करो वैसा काम करो, ठीक है ना। एक काम एक कंप्यूटर अपने आप ऑन नहीं होता है, ठीक है ना। या जैसे मान लो आप अपने फ़ोन में आपके पास ये स्विच ये स्विच ऑन या ऑफ़ करने के लिए बटन होता है, ठीक है ना। तो बटन से कुछ नहीं होता है, लेकिन उस बटन को ऑन करने के लिए या उस स्विच स्विच फ़ोन को स्विच ऑन या ऑफ़ करने के लिए उसमें भी एक प्रोग्राम की ज़रूरत पड़ती है, उसमें भी एक इंस्ट्रक्शन की ज़रूरत पड़ती है, ठीक है ना। तो यही कहता है कि a computer can not do anything of its own, एक कंप्यूटर खुद ब खुद कुछ नहीं कर सकता। It must be instructed to do a job, इसको कोई इंस्ट्रक्शन चाहिए, कोई पूछने वाला चाहिए कि ऐसा काम करो भाई, ऐसा काम करो, वो काम करो, ये काम करो, ठीक है ना। Hence it is necessary to specify sequence of instructions to do a job. तो इस इसके लिए हमें क्या चाहिए? इसके लिए हमें कोई सीक्वेंस ऑफ इंस्ट्रक्शंस चाहिए ताकि वो ये काम कर सके। तो उन्हीं इंस्ट्रक्शंस को, उन्हीं आर्डर्स को, ठीक है ना, उनको हम लिखते हैं इन कंप्यूटर्स अंडरस्टैंडेबल लैंग्वेज, जो कौन लिखता है? प्रोग्रामर लिखता है, ठीक है ना।
यानी ऐसे इंस्ट्रक्शंस एक प्रोग्रामर बनाता है, ऐसे इंस्ट्रक्शंस बनाता है जो कंप्यूटर समझ पाए, ठीक है ना। अगर मैं आपको बोलूँ कि आपको ये वाला टॉपिक पढ़ना है computer software, ठीक है ना, बस ऐसे बोलूँ तो अगर आप आप भी मेरी भाषा समझते हो तो आप आराम से समझ जाओगे कि ये कहना क्या चाहता है, ठीक है ना। लेकिन कंप्यूटर ऐसा नहीं समझता है, ठीक है ना। उसको अगर ऑन करना कराने के लिए, पावर सप्लाई के लिए या सीपीयू में प्रोसेसिंग के लिए डाटा, कितना डाटा लेना है, कितना इनपुट लेना है, कितना इनपुट छोड़ना है, आउटपुट छोड़ना है, तो ये सारी चीज़ें उसको मतलब हम नहीं बना बता सकते, ठीक है ना। उसके लिए उसको इंस्ट्रक्शन चाहिए जो किस में है वो, जो कंप्यूटर समझे, जो मशीन समझे। तो कंप्यूटर्स अंडरस्टैंड लैंग्वेज में, उसी के भाषा में हम उसको समझाते हैं, ठीक है ना। तो उसको हम क्या कहते हैं, उन इंस्ट्रक्शंस को हम क्या कहते हैं, प्रोग्राम कहते हैं, ठीक है ना। उनको हम प्रोग्राम कहते हैं। लेकिन प्रोग्राम क्या करता है, मैं आपको यहाँ पे बताऊँ, जब बहुत सारे इंस्ट्रक्शंस को हम मिलाते हैं, ठीक है ना, अब इंस्ट्रक्शंस तो एक तो नहीं होगी, ठीक है ना, अलग अलग के लिए, अलग कंपोनेंट्स के लिए अलग अलग इंस्ट्रक्शंस होगी। जैसे पावर ऑन के लिए एक इंस्ट्रक्शन होगी, तो बंच ऑफ इंस्ट्रक्शंस जब मिलते हैं तो वो बनाते हैं प्रोग्राम सेट। जब बंच ऑफ प्रोग्राम्स मिलते हैं तो वो बनाते हैं सॉफ्टवेयर सेट। यानी बहुत सॉफ्टवेयर्स जब, बहुत प्रोग्राम्स जब कंप्यूटर में होते हैं तो हम उनको हम एक ही नाम देते हैं सॉफ्टवेयर। जब बहुत सारे सॉफ्टवेयर्स मिलते हैं तो उनको हम बताते हैं पैकेजिंग सूट्स, ठीक है ना। तो यही कहता है software is a package of groups, group of programs that solve a specific type of job, ठीक है ना। Software is a collection of instructions that enable user to interact with computer. यानी एक सॉफ्टवेयर क्या करता है, अगर आपके फ़ोन में सॉफ्टवेयर नहीं होगा, ठीक है ना, तो एक यूज़र अपने कंप्यूटर के साथ एक्सेस नहीं कर सकता है, या अपने फ़ोन के साथ आप कुछ भी नहीं कर सकते हो, आप उसको खोल भी नहीं सकते हो जब तक ना उसमें प्रोग्राम होंगे, ठीक है ना। तो सॉफ्टवेयर क्या करता है, सॉफ्टवेयर को हम टच नहीं कर सकते, आप सब लोगों को पता है, लेकिन ये इफ़ेक्ट होता है, इस इसमें थोड़ी सी चेंजेस आती है ड्यू टू वायरस। अगर इसमें वायरस होगा तो शायद ये अच्छे तरीके से वर्क नहीं करेगा या काम नहीं करेगा। तो चलिए अगर हम इसके टाइप्स ऑफ सॉफ्टवेयर की बात अगर हम करें, इसमें दो टाइप्स है, ठीक है ना। कुछ बुक्स में लिखा होता है थ्री टाइप्स, वहाँ पे तीसरा टाइप कौन सा होता है मैं आपको बताऊँ, वहाँ पे तीसरा टाइप होता है यूटिलिटीज़, ठीक है ना। यूटिलिटीज़ होती है थर्ड टाइप, लेकिन वो यूटिलिटीज़ मैंने इसमें ऐड की थी ना। कुछ बुक्स <clears throat> अगर आप इंटरनेट का यूज़ करोगे तो जो ये वाला टाइप होता है ये इसी में एक्चुअली फिट होता है, ठीक है ना। तो मेन टाइप क्या होती है, दो टाइप होते हैं इसमें, सिस्टम सॉफ्टवेयर होता है और एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर होता है, ठीक है ना। सिस्टम सॉफ्टवेयर में भी फिर सब टाइप्स होते हैं, मैनेजमेंट के बेसिस पे या फंक्शनैलिटी के बेसिस पे, for management and functionality of computer के बेसिस पे, या आप उसको मैनेजमेंट प्रोग्राम भी, मैनेजमेंट प्रोग्राम्स भी कह सकते हो। For the development development of software के बिना पे भी बहुत सारे टाइप्स है, या डेवलपमेंट सॉफ्टवेयर के बिना पे भी बहुत सारे टाइप्स है। कौन कौन से हैं मैनेजमेंट <clears throat> manage management programmes कौन से हैं, operating system, device drivers, system utility, ये सारे मैनेजमेंट प्रोग्राम्स है, ठीक है ना, या फंक्शनल प्रोग्राम्स है, यानी जो मैनेजमेंट और फंक्शन के काम में आ जाते हैं, ठीक है ना।
किस, किसके लिए मतलब किसको मैनेज करते हैं या किस, किसके लिए फ़ंक्शन को कंट्रोल कर लेते हैं, वो हम आगे देखेंगे। और डेवलपमेंट ऑफ़ सॉफ्टवेयर के बिना पे अगर हम देखेंगे प्रोग्राम लैंग्वेज, ठीक है ना, एक सॉफ्टवेयर को डेवलप करना उसके लिए प्रोग्राम लैंग्वेज चाहिए, ठीक है ना, ट्रांसलेटर, लिंकर और लोडर। और इसी तरह एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर में भी जनरल पर्पस दो टाइप्स होते हैं, general purpose software and specific purpose software. General purpose software में word processor, spreadsheet, image editor, presentation और इसी तरह स्पेसिफिक पर्पज़ में ये सारे टाइप्स है, ठीक है ना। <clears throat> तो चलिए शुरू करते हैं। सिस्टम सॉफ्टवेयर की अगर हम बात करें, सिस्टम सॉफ्टवेयर में अगर आपको बताऊँ, पहले मैं आपको इन दोनों की डिफरेंस बताता हूँ कि इन, इसका मतलब क्या है और इसका मतलब क्या है, फिर इन दोनों के बारे में, फिर इन टाइप्स के बारे में, ठीक है ना। सिस्टम सॉफ्टवेयर अगर मैं आपको बताऊँ, इन दोनों के बीच में अगर आप मैं आपको डिफरेंस बताऊँ, एक सिंपल सा फंडा मैं आपको बताऊँगा। सपोज़ कर लो आपने मार्केट से फ़ोन ले, आप मार्केट से फ़ोन ले आए हो या आपने ऑनलाइन, मैं इस टाइम बात कर रहा हूँ सिस्टम और एप्लीकेशन के बारे में, ठीक है ना, इन दोनों की बात कर रहा हूँ मैं अभी। सपोज़ आपने मार्केट से फ़ोन ले आए हो, नया वाला फ़ोन आप ले आए हो, जब आप उसको घर में खोलते हो, जब आप <clears throat> उसको आ, मतलब यूज़ करते हो, तो आप पहला पहला आपका क्या स्टेप रहता है, पहला आपका ये स्टेप रहता है कि आप फ़ोन जैसे ही आप नया फ़ोन हाथ में लेते हो तो आप उसको चार्ज रखते हो, ठीक है ना। सपोज़ कर लो वो फिफ्टी परसेंट पहले वहीं से फिफ्टी परसेंट है या सिक्सटी परसेंट, आप पहले उसको चार्ज रखते हो सौ परसेंट, ठीक है ना, या आप कहते हो कि पहले इसको पूरा सौ परसेंट करते हैं उसके बाद चलाते हैं। लेकिन जब आप उसको चार्ज करते हो फिर उसके बाद उस, आप उसको ऑन करते हो और वो ऑन होता है विदाउट एनी टेंशन। जब वो ऑन भी होता है उसके बाद जब उसको आप ऑन करते हो आपको सामने एक स्क्रीन दिखता है, बिल्कुल दिखता है, और उसमें कुछ एप्लीकेशंस होते हैं जो इंस्टॉल्ड एप्लीकेशंस होते हैं, ठीक है ना, ऑलरेडी उसी में एप्लीकेशंस होते हैं, ठीक है। उसके बाद यहाँ तक आप रुकिए, यहाँ तक क्या है, जैसे ही आपने चार्जिंग लगाई तो आपके लिए आपको कोई भी प्रोग्राम इसमें फिट नहीं करना पड़ा, आपको इसमें कोई भी प्रोग्राम फिट नहीं करना पड़ा। या आप जैसे ही आपने अपना फ़ोन ऑन किया, आपने यहाँ पे बटन को प्रेस किया तो वो खुद ब खुद ऑन हो गया, यानी आपको उसके लिए पहले कोई सॉफ्टवेयर नहीं डालना पड़ा, ठीक है ना, आपको उसके लिए कोई सॉफ्टवेयर नहीं डालना पड़ा। तो अब आप कहोगे कि उसके लिए कौन सा सॉफ्टवेयर मैं डालूं, ऑन करने के लिए कौन सा सॉफ्टवेयर चाहिए। पहले वीडियो में मैंने आपको बताया, अगर आपको याद होगा, मेमोरी में मैंने आपको बताया कि ऑन करने के लिए बूट का यूज़, बायोस का यूज़ किया जाता है, पोस्ट का यूज़ किया जाता है, लोडर का यूज़ किया जाता है, ये सारे सॉफ्टवेयर्स का यूज़ किया जाता है जो पहले से ही कंपनी वाले इसमें फ़िट करते हैं, हर एक फ़ोन में, हर एक सिस्टम में पहले से ही फ़िट करते हैं ताकि यूज़र को कोई दिक्कत ना हो, ठीक है ना। अब आप लोगों की क्या, आप लोगों की मतलब आप लोगों का काम क्या रहता है उसके बाद, जब ये सारी चीज़ें, जब आप स्क्रीन, आपको पता है जी ओ आई, ठीक है ना, ग्राफिकल यूज़र इंटरफेस भी मैंने आपको पढ़ाया था, यानी एक आदमी को, एक यूज़र को कंपनी वाले या प्रोग्रामर बिल्कुल हूबहू एक वर्ल्ड, नेचुरल वर्ल्ड की फीलिंग कराता है, ठीक है ना। आप वहाँ पे वॉलपेपर भी देखते हो, वो पहले से इंस्टॉल्ड होते हैं पहले से ही, ठीक है ना। तो वो सारी चीज़ें जो आप देख सकते हो जब आप अपना स्क्रीन ऑन करते हो, उसमें एप्लीकेशन होती है, वो वॉलपेपर भी होता है, उसको कहते हैं हम ऑपरेटिंग सिस्टम। वो पहले से ही फिट किया होता है किसमें, आपके फ़ोन में, जो कंपनी वाले पहले से ही फिट करते हैं, ठीक है ना। बस फिर आपका उन सारे प्रोग्राम्स को जो मैंने आपको बताया, ऑन के लिए बायोस, लोडर, सॉरी पोस्ट, ठीक है ना, लिंकर या ऑपरेटिंग सिस्टम, ये सारी चीज़ें पहले से ही फिट की जाती है। ये सारी सारी सारे प्रोग्राम्स या सॉफ्टवेयर्स फिट किए जाते हैं, तो इन्हीं को कहते हैं हम सिस्टम सॉफ्टवेयर, ठीक है ना, क्योंकि ये ज़रूरी है। अगर आपके सिस्टम में मान लो बायोस नहीं होगा, वो सिस्टम सॉफ्टवेयर क्यों है, क्योंकि अगर आपके पास बायोस नहीं होगा, ठीक है ना, तो आप अपने फ़ोन को ऑन नहीं कर सकते हो, चाहे आपके दोस्त के पास कितनी भी एप्लीकेशन क्यों ना हो, ठीक है ना। सपोज़ कर लो वी एल सी प्लेयर आपको चाहिए या कोई मूवी चाहिए आपको देखनी होगी, तो आप बिल्कुल यूज़ नहीं करोगे, तो वो वेस्ट है, ठीक है ना। तो सिस्टम सॉफ्टवेयर ये सिस्टम के लिए यूज़ है, ताकि मोबाइल ऑन हो जाए या सिस्टम ऑन हो जाए, ताकि हम इसमें इसके बाद इसमें अच्छे तरीके से वर्क करें। अब एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर्स कौन से सॉफ्टवेयर्स हैं, वो वाले सॉफ्टवेयर्स। और जब आप अपना फ़ोन ले लेते हो, मान लो इसमें सिस्टम सॉफ्टवेयर्स पहले से ही इंस्टॉल किए होते हैं ताकि आपका सिस्टम अच्छे से चल सके, आप उस पर आराम से वर्क कर सके। उसके बाद आप शेयरइट के ज़रिए आराम से, शेयरइट के थ्रू, शेयरइट भी एक एप्लीकेशन है, ठीक है ना, आप आराम से कोई भी सॉफ्टवेयर इसमें ऐड कर सकते हो, जैसे वी एल सी प्लेयर हो गया, कोई कुछ और हो गया, या एडोब रीडर हो गया, ठीक है ना, बहुत सारे हैं, तो आप उनको फिर अपने मतलब अपने लिए ऐड कर सकते हो। या आपको मतलब जैसे मैं यहाँ पे अभी पढ़ा रहा हूँ, ठीक है ना, डब्ल्यू पी एस ऑफिस में अभी पढ़ा रहा हूँ, तो ये डब्ल्यू पी एस ऑफिस में तभी यूज़ कर सकता हूँ जब इसमें पहले से मतलब जब फ़ोन चलता हो, चल फ़ोन चलने का मतलब यह है कि जब इसमें सिस्टम सॉफ्टवेयर्स हो, जैसे ऑन के लिए, ऑन करने के लिए मेरे पास इसमें बायोस हो, ठीक है ना, ठीक है ना। कभी कभी फ़ोन ख़राब होता है या हैंग होता है, दरअसल यही होता है कि अंदर के जो सॉफ्टवेयर सिस्टम सॉफ्टवेयर्स होते हैं उनमें लोड ज़्यादा होता है, ठीक है ना, या रैम के कारण भी, जितने भी रैम में जैसे बायोस हो गया, ठीक है ना, उनमें लोड ज़्यादा होता है, ठीक है ना। वो हमारा टॉपिक नहीं है, लेकिन यहाँ समझाने के लिए मैं कह रहा हूँ कि सिस्टम सॉफ्टवेयर्स ये ऐसे सॉफ्टवेयर्स है जो सिस्टम के लिए यूज़ होता है, जो खुद सिस्टम अपने लिए यूज़ करता है, ठीक है ना। ताकि क्यों यूज़ करता है अपने लिए, ताकि जो आप बाहर से जो आप बाहर से सॉफ्टवेयर्स लाते हो इसमें रन करवाने के लिए, ताकि कोई दिक्कत ना हो, ठीक है ना, ताकि वो आराम से चल सके, ठीक है ना, ताकि वो जो बाहर के एप्लीकेशंस वो आराम से चल सके और जो सिस्टम में जो आपका सिस्टम भी आराम से वर्क कर सके, ठीक है ना।
तो यही कहता है कि consist of various programs responsible for providing basic functionality to the computer. आपके कंप्यूटर में बेसिक फंक्शन कराने के लिए, आप कंप्यूटर ऑन करने के लिए, बेसिक फंक्शन के लिए ये सिस्टम सॉफ्टवेयर होना ज़रूरी है। सिंपली अगर हम कहें <clears throat> system को रन करने के लिए, by this software computer work itself without need to be aware of user about its function process. तो कहने का मतलब ये है कि जब ये सॉफ्टवेयर्स ऐड, जब ये सॉफ्टवेयर सिस्टम में हम ऐड करते हैं, ठीक है ना, सिस्टम मान लो आप इस, जब पहले से जब कंपनी वाले फ़ोन बनाते हैं तो उसके जब फ़ोन बनाने के बाद ये ढांचा बनाने के बाद उसके बाद वो सिस्टम सॉफ्टवेयर इसमें ऐड करते हैं। लेकिन सिस्टम सॉफ्टवेयर को बाहर निकालो आप तो ये क्या रहता है, ये बिल्कुल हार्डवेयर रहता है, बिल्कुल एक कबाड़ रहता है, ठीक है ना। फिर उसके बाद सिस्टम सॉफ्टवेयर ये ऐड करते हैं, फिर आप जैसे यूज़र हो गए हो, आप उसके बाद एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर यूज़ करते हो, घर में कोई भी आप जो आपका मन करे वो आप यूज़ करते हो। तो ये क्या कहता है कि जब ये सॉफ्टवेयर्स कंप्यूटर में नहीं होते हैं तो कंप्यूटर, हाँ, जब ये सॉफ्टवेयर्स, इन सॉफ्टवेयर की मदद से क्या होता है कि कंप्यूटर कुछ कोई भी काम अपने आप नहीं कर सकता है और यूज़र को इसके, इसकी फंक्शन जानने की ज़रूरत नहीं है। क्या जब आप फ़ोन ले आते हो, क्या आप ये देखते हो कि इसमें कौन सा बायोस है, कौन सी कंपनी का बायोस है ताकि मेरा सिस्टम ऑन हो जाए? नहीं देखते हो। बस आप ये देखते हो कि कंप्यूटर में रैम कितनी है, रोम कितनी है, या कैमरा कैसा है इसका, या स्टोरेज कितनी है, ठीक है ना, या बैटरी बैकअप कितना है, बस आप ये वाली चीज़ें देखते हो। लेकिन आप ये नहीं कंपनी वालों से पूछते हो कि भाई ये बताओ मुझे कि इसमें जो आपने सिस्टम ऑन करने के लिए, बूटिंग के लिए जो आपने यूज़ किया है ये, ये सॉफ्टवेयर, ये कौन सा सॉफ्टवेयर है, किस कंपनी का सॉफ्टवेयर, किस प्रोग्रामर ने बताया बनाया, आप ये नहीं पूछते हो, ठीक है ना। तो इसीलिए यूज़र को इस, इसकी जानने की ज़रूरत नहीं है कि ये काम कैसे करता है। It includes all those softwares, इसमें वो सारे सॉफ्टवेयर्स आते हैं जिनके बिना अगर वो नहीं होंगे आपका सिस्टम एक यूजलेस है, एक कबाड़ है, ठीक है ना। <clears throat> तो चलिए क्या कहता है कि जैसे एग्जांपल है बायोस पोस्ट लोडर, बूटिंग के लिए यूज़ किया जाता है, ऑन करने के लिए। सिस्टम जैसे ही आप ऑन करते हो उनमें पहले से ही ये तीन यूज़ होते हैं, ठीक है ना। ऑपरेटिंग सिस्टम सॉफ्टवेयर्स हो गया जो वर्किंग के लिए यूज़ होता है, जैसे आप अपने लैपटॉप में विंडो डालते हो, विंडो के बिना आप काम नहीं करोगे, ठीक है ना। I hope कि आप समझ गए होंगे। और ड्राइवर्स, ड्राइवर्स क्या होते हैं, जनरली ये सोर्स, ये ऐसे सोर्स होते हैं make the external device compatible to main device, ठीक है ना। यानी जो बाहर के जो डिवाइसेस हैं उनको कंपेटेबल बना लेता है, ठीक है ना, उनको कंपेटेबल बना लेता है टू मेन डिवाइस। तो चलिए पर्पज़ अगर हम देख लें कि इसका मेन मकसद क्या है, पर्पज़ ऑफ सिस्टम सॉफ्टवेयर, वो है बेसिक फंक्शनैलिटी टू कंप्यूटर। एक तो बेसिक फंक्शन कराने के लिए, कंप्यूटर का जो बेसिक फंक्शन है उसको प्रोवाइड कराने के लिए सिस्टम सॉफ्टवेयर का होना बहुत ही ज़रूरी है।
और दूसरा क्या है, कंट्रोल कंप्यूटर हार्डवेयर। पहले से ही मैंने आपको बताया कि अगर सिस्टम सॉफ्टवेयर निकालें तो वो एक कबाड़ रहता है, कंप्यूटर हार्डवेयर है, ठीक है ना, हार्डवेयर है। उसको कंट्रोल कराने के लिए, उसको फंक्शनल बनाने के लिए, उसको चलाने के लिए ये होना बहुत ही ज़रूरी है। Act as an interface between user, application software and computer hardware. अब मैं यहाँ आपको एक पॉइंट बता देता हूँ कि जैसे मैंने आपको मेमोरी में बताया कि मैंने आपको मेमोरी हायरार्की बताया था, लेकिन यहाँ पे भी सॉफ्टवेयर हायरार्की की बात अगर हम करें तो बिल्कुल ऐसा है, ठीक है ना। ये है हार्डवेयर, ये है यूज़र, इन दोनों के बीच में है सिस्टम और एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर, यानी इन दोनों के इंटरफेस के दरमियान है user, application software and hardware के दरमियान, ठीक है ना। अब यहाँ अगर बात करें हम, यहाँ पे चलते हैं हम, ये वाला भी हमने कंप्लीट किया, ये भी कंप्लीट किया। अगर इसको हम डिफ़ाइन करें कि मैनेजमेंट और फंक्शनैलिटी प्रोग्रामर्स क्या होते हैं, ठीक है ना, यानी अगर इन तीनों को एक साथ हम डिफ़ाइन करें, ठीक है ना, उनको हम क्या कहते हैं, management program, system management programs, या on the basis of system and functionality, ठीक है ना, उसके बिना पे तीन टाइप्स है। तो उसको हम डिफ़ाइन करते हैं कि ये मैनेजमेंट और फंक्शनैलिटी है क्या एक्चुअली। देखिए आप सब लोगों को पता है कि आपके कंप्यूटर में बहुत सारे कंपोनेंट्स हैं, ठीक है ना, डिफरेंट कंपोनेंट्स हैं आपके कंप्यूटर में। कौन कौन सा हो गया, जैसे प्रोसेसर हो गया या सीपीयू जिसको आप कहते हो, इनपुट डिवाइस आपके पास हो गया जैसे कीबोर्ड मैंने आपको बताया, या आउटपुट डिवाइस जैसे प्रिंटर हो गया। ये बहुत सारे आपके कंपोनेंट्स होते हैं किसके, कंप्यूटर के, ठीक है ना। अब क्या है कि डिफरेंट कंपोनेंट्स को चलाने के लिए डिफरेंट सॉफ्टवेयर्स का यूज़ होगा, ऑब्वियसली होगा, और डिफरेंट सॉफ्टवेयर्स की फंक्शन अलग अलग होगी, different softwares, different sorry different devices का काम अलग अलग होगा। जैसे इनपुट डाटा लेता है लेकिन आउटपुट देता है, ठीक है ना, और इनपुट कितना कितना इनपुट हमें लेना है या कितना स्टोर करना है और कितना आउटपुट हमें वापस छोड़ना है, ठीक है ना। तो ये अलग अलग होता है, यानी कि फंक्शन भी अलग होती है, बिल्कुल ये अलग अलग दुनिया से होते हैं। तो इनको ऑपरेट कराना, इनको एक साथ चलाना, एक साथ इन पे नज़र रखना, तो हम एक ही मैनेजर इसमें रखते हैं, ठीक है ना। ओबियसली कंपनी में दो चार मैनेजर हम रखते ही नहीं है एक ही प्रोजेक्ट में, तो एक मैनेजर रखते हैं हम। तो जो सारे मतलब काम काम को अलग अलग काम होते हैं उनको एक ए, एक ही हम एक क्लाइंट या नज़र ये मैनेजर रखते हैं जो नज़र रखता है उन पर। तो उन सारे डिवाइसेस को कंट्रोल कराना, यानी उनकी ऑपरेशंस को, उनके वर्क को मैनेज करना, ठीक है ना। जैसे ये हो गया प्रोसेसर हो गया, आउटपुट हो गया, डिवाइस हो गया, ये सारे इन सारे कंपोनेंट्स को मैनेज करना, सॉरी मैनेज करना, कंट्रोल कराना, ये किसका काम है, ये सिस्टम मैनेजमेंट प्रोग्राम का काम है, ठीक है ना। ये इन तीनों का काम है, ठीक है ना, ये इन तीनों का काम है।
तो डेवलपमेंट एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर क्या है? ये ऐसे सॉफ्टवेयर्स है, ये ये वाले ऐसे सॉफ्टवेयर्स हैं जो एक सर्विस प्रोवाइड कराते हैं। जैसे आपकी कंपनी में आप गाड़ी ले लेते हो तो वो आपको साथ साथ में सर्विस देते हैं, बोलते हैं कि चलो अगर आपका, आपकी गाड़ी अगर कहीं पे कभी पे कभी ख़राब होगी या उसमें कोई आ, मतलब चीज़ डलवाना हो तो यहाँ पे हम आपको सर्विस देते हैं, सर्विस प्रोवाइड कराते हैं, ठीक है ना। जैसे मैकेनिक ठीक करवाता है, ठीक है ना, या सर्विस प्रोवाइड कराते हैं, उसी को सर्विस कहते हैं हम। तो ये एक सर्विस प्रोवाइड कराते हैं किसके लिए? रिक्वायर्ड फॉर द डेवलपमेंट, ताकि ये बना सकें एंड एग्जीक्यूशन और चला सकें किसको? एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर को, ठीक है ना। इनके लिए, इनके डेवलपमेंट के लिए, इनकी एग्जीक्यूशन के लिए ये हमें सर्विस प्रोवाइड कराता है। प्रोवाइड द सॉफ्टवेयर टूल्स, ये हमें ऐसे टूल्स प्रोवाइड कर लेता है ताकि हम डेवलपमेंट कर सकें एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर की, ठीक है ना। तो क्या कहता है कि इसमें है प्रोग्रामिंग लैंग्वेज सॉफ्टवेयर, इसमें लैंग्वेज ट्रांसलेटर, लोडर, लिंकर। तो ये हो गए, ये मैंने आपको बताया, ये ये जो सॉफ्टवेयर्स है ये इसमें आते हैं, मैनेजमेंट और फंक्शनैलिटी में आते हैं। क्यों? क्यों ये, क्योंकि ये तीन मैनेजमेंट और फंक्शन या कहते हैं हम उसको उसको कंट्रोल कराते हैं किनको? अलग अलग कंपोनेंट्स के, कंप्यूटर के अलग अलग कंपोनेंट्स को। तो ये डेवलपमेंट कराते हैं, ठीक है ना। ये हो गए इनके टाइप्स। तो इनको अब हम अलग अलग पढ़ेंगे। अब सब टाइप्स ऑफ सिस्टम सॉफ्टवेयर का क्या है? पहला है ऑपरेटिंग सिस्टम। यहाँ पे आप देख सकते हो ऑपरेटिंग सिस्टम। तो ऑपरेटिंग सिस्टम में क्या पढ़ेंगे हम? Operating system intermediate between user and hardware, ठीक है ना। ऑब्वियसली ये इंटरमीडिएट करता है यूज़र और हार्डवेयर के दरमियान, मैंने आपको हायरार्की में समझाया। As different application softwares uses different hardware devices. आप सब लोगों को पता है कि एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर जो है वो अलग अलग हार्डवेयर डिवाइसेस का इस्तेमाल कर लेता है, ठीक है ना। Therefore operating system controls and coordinates the use of hardware among the different application softwares and the user, ठीक है ना। तो ये ऑपरेटिंग सिस्टम का क्या काम है? ये कंट्रोल कर लेता है और कोऑर्डिनेट कर लेता है हार्डवेयर और यूज़र के दरमियान। शायद आप लोगों को समझ नहीं आया होगा, मैं आपको समझाऊंगा, ठीक है ना। जैसे सपोज़ कर लो मैं यहाँ पे स्क्रीन रिकॉर्डिंग के मदद से आपके पास ये लेक्चर पहुंचा रहा हूँ, ठीक है ना। और जो मैंने यहाँ पे ये लाइन्स लिखी है, ये सारा ये इसमें ग्रीन कलर किया, इसमें रेड कलर किया, ठीक है ना। ये मैंने एक ही एप्लीकेशन से किया, उसका नाम है एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर। वो कौन सा है? डब्ल्यू पी एस ऑफिस, ठीक है। वो वो हो गया एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर, ठीक है ना। तो ये क्या कहता है कि ये कंट्रोल कर लेता है और कोऑर्डिनेट कर लेता है किन के काम के दरमियान, एक तो एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर और यूज़र के दरमियान। Use the hardware among the different application softwares and the user, ठीक है ना, यूज़र और हार्डवेयर के दरमियान। तो मैं कैसे आपको समझाऊं कि ऑपरेटिंग सिस्टम ये हो गया सिस्टम सॉफ्टवेयर, जो आपको दिखेगा नहीं या आपको पता भी नहीं चलेगा कि इसका काम कैसा है, ठीक है ना। अगर मेरे फ़ोन में डिस्प्ले शो नहीं होगा, मान लो इसका डिस्प्ले ख़राब है, मतलब इसका ऑपरेटिंग सिस्टम ख़राब है, जो जब डिस्प्ले ख़राब है तो आपको कुछ दिखेगा नहीं, बिल्कुल सब सारा कुछ धुंधला धुंधला ब्लैक दिखेगा। तो आप डब्ल्यू पी एस कैसे यूज़ करोगे? नहीं कर सकते हो, ठीक है ना। सपोज़ मान लो आपने जब डब्ल्यू पी एस ऑफिस इसमें ओपन किया, ठीक है ना, तो वो हो गई एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर। तो चला कौन रहा है उस एप्लीकेशन और डब्ल्यू पी एस ऑफिस जो एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर है उस पर काम कौन कर रहा है? यूज़र कर रहा है काम, मतलब मैं काम कर रहा हूँ, ठीक है ना। तो मैं हो गया यूज़र और किस पे काम कर रहा हूँ? एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर के पे काम कर रहा हूँ, यानी डब्ल्यू पी एस पे काम कर रहा हूँ। तो इसको कंट्रोल कराने के लिए, इस डब्ल्यू पी एस को कंट्रोल कराने के लिए, इसको मैनेज कराने के लिए कौन पीछे बैठा है? ऑपरेटिंग सिस्टम, जो मैंने आपको बताया सिस्टम सॉफ्टवेयर का टाइप है, जो हमें पहले से ही कंपनी वाले फिट करके देते हैं, ठीक है ना। I hope कि आप समझ गए होंगे। इसकी एग्जांपल्स अगर हम देखेंगे, एम एम एस डॉस हो गया, यानी माइक्रोसॉफ्ट ऑपरेटिंग सिस्टम जिसको हम कहते हैं, ठीक है ना, Microsoft disk operating system, Windows seven, window X P, Linux, Unix, Mac O S, Snow Leopard, ठीक है ना, ये हो गई इसकी एग्जाम्पल्स। की फंक्शन अगर हम देखें, provide better work environment between user and application software. जब मैं अपना लैपटॉप ऑन करता हूँ तो मैं स्प्रेडशीट हो गया, वर्ड हो गया, या पीपीटी बना रहा हूँ मैं, या पीडीएफ बना रहा हूँ मैं, मेरे पास तो एप्लीकेशन है, मैं कहीं से भी ले लूँगा एप्लीकेशन, किसी दोस्त से भी एप्लीकेशन ले ले, ले लूँगा, ठीक है ना, थ्रू शेयर it, तो उसमें कोई दिक्कत ही नहीं। जब मेरा अगर मेरा लैपटॉप ही पहले से ही ख़राब होगा, यानी इसमें सिस्टम सॉफ्टवेयर्स ही नहीं होंगे, ये पहले से ही ठप होगा, ठीक है ना, ये ऑन ही नहीं होगा, तो मैं वो किस काम का, वो किसी काम का नहीं है। तो सपोज़ कर लो इसमें आप ऑपरेटिंग सिस्टम फिट है, आपने नया लैपटॉप ले आए हो, ऑपरेटिंग सिस्टम इसमें है, सिस्टम सॉफ्टवेयर जिसको हम कहते हैं, तो वो क्या करेगा, वो कंट्रोल करेगा किसको, जिस पे आप फिर काम करोगे। मान लो इसमें मैंने पीपीटी बनानी है, तो मैंने कोई भी एप्लीकेशन खोल दी उसके लिए, तो बैकअप के लिए यानी पीछे से कौन उसको ऑपरेट करेगा, वही ऑपरेटिंग सिस्टम। उनकी एग्जाम्पल क्या है, विंडो सेवन जैसे मैंने आपको बताया, विंडो एट होगी, विंडो टेन, इसकी सीरीज़ बहुत है। तो चलिए और क्या करता है ये, manage hardware resources, for example CPU time, यानी सेंट्रल प्रोसेसिंग, यानी प्रोसेसिंग कितनी, कितने टाइम में होनी चाहिए, कितने टाइम में ये कंप्लीट होनी चाहिए, ये सारा कुछ ऑपरेटिंग सिस्टम हमें करवाता है। यानी विंडो के बिना आप समझ गए होंगे कि अगर आपके लैपटॉप में विंडो नहीं होगा तो आप कुछ भी नहीं करोगे। मेमोरी स्पेस कितनी होनी चाहिए, फाइल स्टोरेज कहाँ पे रखनी है file, input out devices etcetera, ठीक है ना। When computer uses by other programmer और यूज़र, ठीक है ना, यानी जब कोई कंप्यूटर दूसरा, यानी जब कोई दूसरा प्रोग्रामर कंप्यूटर को यूज़ करता है, ठीक है ना, तो उसके लिए कितना कैसे रिसोर्सेज हमें चाहिए, ठीक है ना। सपोज़ कर लो एक ही सीपीयू पे दो प्रोग्रामर्स बैठे हैं, ठीक है ना, तो एक अलग काम करता है, दूसरा अलग काम करता है, ठीक है ना, दोनों प्रोग्राम्स अलग अलग काम करते हैं, तो उनको मैनेज करना, वो दोनों दोनों के वर्क को कंट्रोल कराना, मैनेज कराना, ये किसका काम है? इसी का काम है, ऑपरेटिंग सिस्टम का काम है। Control is the execution of different programs to prevent occurrence of error, यानी डिफरेंट प्रोग्राम्स को चलाना। जैसे मैंने आपको बताया डिफरेंट डिवाइसेस में डिफरेंट प्रोग्राम्स लगते हैं, तो उनको कंट्रोल कौन करता कराता है? इनको एक ही कंट्रोल कराता है, उनको उसको कहते हैं हम ऑपरेटिंग सिस्टम, यानी एक मैनेजर है, ठीक है ना। Provides a convenient interface to the user in form of commands and graphical interface. Obviously ये एक यूज़र को ग्राफिकल इंटरफेस दिखाता है, ठीक है ना, ना कि डार्ट्स में दिखाता है, बिल्कुल नेचुरल वर्ल्ड की तरह हमें ये दिखाता है। While facilitating the use of computer, जब हम कंप्यूटर को यूज़ करते हैं। Types of operating system, next lecture. ये मैंने यहाँ पे नेक्स्ट लेक्चर क्यों लिखा है, क्योंकि टाइप्स ऑफ ऑपरेटर की बात, टाइप्स ऑफ ऑपरेटिंग सिस्टम की अगर हम बात करें, सॉफ्टवेयर में इतना हमें नहीं पढ़ना है, ठीक है ना, और एग्जाम में इतना पूछा भी नहीं जाएगा कि बायोस क्या है, लोडर क्या है, पोस्ट क्या है, ठीक है ना, ओबियसली। अब ऑपरेटिंग सिस्टम का अलग सा टाइप बता देना, ये एक अलग सा टॉपिक है, और इस पर अगर हम पढ़ने बैठेंगे तो फाइव और सिक्स लेक्चर्स तो कहीं नहीं गए, ठीक है ना। तो इसीलिए मैंने यहाँ पे नेक्स्ट लेक्चर लिखा ताकि मैं ऐसे ऐसे पॉइंट्स निकालूँ जो एग्जाम में आने के लिए हमें, मुझे लगता है कि फिट होंगे। अब डिवाइस ड्राइवर की बात अगर हम करें, device driver act as a translator between the hardware and the software that uses the device. Suppose कर लो बिल्कुल ही एक ड्राइवर की तरह है, ठीक है ना, जैसे गाड़ी का ड्राइवर होता है, बिल्कुल एक ड्राइवर की तरह होता है जो एक्ट करता है as a translator between the hardware and software that uses the device. Hardware और सॉफ्टवेयर के दरमियान एक ड्राइवर होना बहुत ही ज़रूरी है, ठीक है ना। अब ये ड्राइवर क्या चीज़ मैं आपको आगे बताता हूँ। In other words it intermediates between the device and the software in order to use the device, ठीक है ना। Some devices that are commonly connected to the computer are keyboard, mouse, hard disk, etc. For proper work of the device, its corresponding device driver must be installed on the computer. The device driver software is typically supplied by the res- respective device manufacturer. मैं आपको समझाऊं कि ये ट्रांसलेटर क्यों है बिटवीन हार्डवेयर एंड सॉफ्टवेयर। बस आपको एग्जाम में ये पूछा जाएगा कि क्या ट्रांसलेटर, एक डिवाइस ड्राइवर ट्रांसलेटर है बिटवीन हार्डवेयर एंड एप्लीकेशन, ये सॉरी हार्डवेयर एंड यूज़र या हार्डवेयर एंड सॉफ्टवेयर। आपको ये वाले पॉइंट्स याद रखने हैं क्योंकि ड्राइवर ये हो गया हार्डवेयर और ये हो गया सॉफ्टवेयर। अब आपको पता है हार्डवेयर आपका लैपटॉप है, सॉफ्टवेयर इसमें हम डालते हैं, ठीक है ना। तो जैसे हम इसमें सॉफ्टवेयर डालते हैं तो एक ड्राइवर की तरह काम क्यों करता है, इसलिए काम करता है। सपोज़ कर लो जब आपने अपना नया लैपटॉप ले आए हो, ठीक है ना, तो आप डिवाइसेस यूज़ करते हो, आप अलग अलग डिवाइसेस यूज़ करते, जैसे आपने माउस ले आए हो, आप अगर एच पी लैपटॉप ले आते हो, एच पी कंपनी का लैपटॉप ले आते हो, ठीक है ना, आप अगर डेल का माउस ले आओगे तो आपको नहीं चलेगा वो अगर डिवाइस ड्राइवर इसमें नहीं होगा, ठीक है ना।
डिवाइस ड्राइवर का मतलब वो उसको कंफर्टेबल बना लेता है कि हाँ भाई कोई बात नहीं, अगर डेल का भी है फिर भी मैं इसको पहचानता हूँ, यानी वो उसको पहचान लेता है डिवाइस ड्राइवर। इसके जब कंप्यूटर में पहले से ही इस, इसके लिए डिवाइस ड्राइवर होगा, ये कंपनी वाले पहले ही फिट करते हैं डिवाइस ड्राइवर, हाँ इसके लिए एक ड्राइवर। अगर यूज़र वो सोचते हैं, मतलब मैं आपको सिंपल सी भाषा में कहता हूँ कि सपोज़ कर लो वो ऐसे सोचते हैं कि हाँ भाई जब वो कम लैपटॉप बनाना शुरू करते हैं तो वो सोचते हैं कि हाँ जो यूज़र होगा वो ओब्वियसली माउस का भी यूज़ करेगा, तो माउस के लिए वो अलग सा ड्राइवर इसमें फिट करते हैं। तो वो क्या कहते हैं हाँ इसमें वो प्रिंटर भी यूज़ करेगा, प्रिंटर के लिए अलग सा ये ड्राइवर यूज़ करते हैं, ठीक है ना, ड्राइवर अलग सा ड्राइवर रखते हैं, ठीक है ना। या वो सोचते हैं कि हाँ ये इसमें डीवीडी या डिस्क का यूज़ करेगा, उसके लिए अलग सा ड्राइवर रखेंगे, तो अंदर से अलग सा एक ड्राइवर रखते हैं, ठीक है ना। तो उससे क्या होता है कि जब माउस अब आप एक्सटर्नल डिवाइसेस जैसे कोई भी यूज़ करोगे तो उसको कोई परेशानी नहीं होती है। तो वो ये नहीं कहता है कि हाँ भाई मैं इसको नहीं ले सकता हूँ क्योंकि इसके पास इसका ड्राइवर मेरे पास नहीं है। तो सपोज़ ऐसा मान लो कि जब ड्राइवर किसी भी डिवाइस का ड्राइवर जब उसके पास होगा तो आसानी होती है सॉफ्टवेयर और हार्डवेयर के दरमियान कन्वर्सेशन या ट्रांसलेटर, ठीक है ना, ट्रांसलेशन, ठीक है ना। और the device driver software is typically supplied by the respective device manufacturer, जो ये बना लेता है वही उसके साथ ड्राइवर हमें दे देता है। The device driver of these devices are pre installed on the computer, पहले से ही इंस्टॉल होते हैं, such that the operating system can automatically detect the device, ताकि जो ऑपरेटिंग सिस्टम हमारा है वो ऑटोमेटिकली उस डिवाइस को डिटेक्ट करता है। जैसे ही आप अपना लैपटॉप, जैसे आप अपना लैपटॉप खोलते हो उसके बाद आप एक्सटर्नल कोई भी डिवाइस जैसे पेन ड्राइव यूज़ करते हो या हार्ड ड्राइव या यूएसबी केबल या माउस, जब आप उसको उसमें इंस्टॉल कर लेते हो तो ओब्वियसली वो उसको पहचान जाता है, ठीक है ना, ओब्वियसली वो उसको पहचान जाता है क्योंकि उसका ड्राइवर ऑलरेडी उसके पास होता है, ठीक है ना। Detect the device when connected to the computer, such device called plug and play devices, उन डिवाइस को हम कहते हैं प्लग एंड प्ले डिवाइसेस। तो चलिए, if computer does not find device driver, मान लो अब कंप्यूटर सपोज कर लो कंपनी वालों को, कंपनी वाले भूल गए हैं कीबोर्ड का ड्राइवर इसमें फिट करना। सपोज कर लो जैसे ही आपने अपना कंप्यूटर घर में ले आए हो आप, तो उसमें किसका ड्राइवर नहीं है, उसमें का कीबोर्ड की <clears throat> कीबोर्ड का ड्राइवर नहीं है। तो जब आप उसको कीबोर्ड को उसके साथ कनेक्ट करोगे कंप्यूटर के साथ, लेकिन उसमें डिवाइस ड्राइवर है ही नहीं उसका, इट टेल्स अस, ये हमें कहेगा use to insert the media, ये कहेगा हमें कि एक मीडिया इंसर्ट कर लो, जैसे सीडी हो गया, ठीक है ना। जैसे सीडी में हम करते हैं, जब अपना सपोज कर लो अगर वहाँ पे local disk local disk F होती है, ठीक है ना, जब आप उस पर क्लिक करते हो आप देखना उसमें लिखा होता है इंसर्ट द मीडिया, ठीक है ना। क्यों कहता है इंसर्ट द मीडिया, किस, क्योंकि इसमें मीडिया आपके पास अवेलेबल है ही नहीं। फिर आप नया ड्राइवर ले आते हो, आप उसको ओपन कर लेते हो एक आ, मतलब साइड में एक, मान लो ये सॉरी यहाँ पे मैं आपको सिखाऊँगा, यहाँ पे आपके पास लैपटॉप है तो उस, उसके साइड में एक ऐसी पैनल खुलती है जिसमें आप उसके बाद आप फिर सीडी को लगाते हो, ठीक है ना। अब आप कहोगे कि इसमें फिर ड्राइवर अलग सा लगाना पड़ता है क्योंकि सीडी मुख्तलिफ आप कोई भी यूज़ करोगे, ठीक है ना। ये मैन्युफैक्चरर के कंट्रोल में नहीं है, आप लोगों के कंट्रोल में। मान लो कोई मूवी देखना चाहता है, कोई दूसरे, दूसरे, दूसरा काम, कोई दूसरा डॉक्यूमेंट्स इसमें रखना चाहता है, तो वो यूज़र पे डिपेंड है, ठीक है ना। So each device has its own device driver. तो अब जो जितने भी डिवाइसेस हैं उनका अपना ड्राइवर होता है। For new devices device driver must be loaded in memory first. For example printer, suppose कर लो आज 2020 में कोई जो प्रिंटर निकले हैं उसका डिवाइस ड्राइवर आपके पास है। आप जैसे ही उसका जब आप अपने घर में प्रिंटर का यूज़ करते हो तो आपने अब नया कोई मॉडल प्रिंटर ले आए हो, मान लो 2021 में या कोई भी ऐसा मॉडल जिसका ड्राइवर इसके पास नहीं है, कंप्यूटर के पास नहीं है, तो पहले आपको ड्राइवर को इंस्टॉल करना होता है। जैसे सेटअप हम यूज़ करते हैं, सपोज़ कर लो जैसे भी आप कोई एप्लीकेशन यूज़ करते हो तो उसके लिए हम मांगते हैं कि पहला उसका सेटअप दे दो। जैसे आजकल हम पबजी खेलते हैं, ठीक है ना, पबजी के लिए हम पहले से क्या करते हैं, हम पबजी को जैसे आ, हम डाउनलोड कर लेते हैं। डाउनलोड करने के बाद उसका सेटअप भी हम पहले से ही डाउनलोड करते हैं। वो two G B three G B कितना भी होता है वो उसके लिए वो सेटअप पहले से ही ड्राइवर उसके पास होता है जो सारे फंक्शंस को चला लेता है, ठीक है ना। Replace the old to new also install device driver. अगर आप प्रिंटर, पुराना प्रिंटर को नए प्रिंटर से रिप्लेस करोगे तो आपको नए प्रिंटर वाला डिवाइस ड्राइवर पहले से ही इंस्टॉल करना होगा या फीड करना होगा मेमोरी में, कंप्यूटर के मेमोरी में, ठीक है ना। अब दो टाइप्स के डिवाइस ड्राइवर आते हैं, कैरेक्टर डिवाइस ड्राइवर और block device driver. Character device driver वो हो गया जो ट्रांसफ़र को, डाटा को कर लेता है कैरेक्टर बाय कैरेक्टर, जैसे कीबोर्ड हो गया। ब्लॉक डिवाइस ड्राइवर जो बिल्कुल ट्रांसफ़र कर लेता है डाटा थ्रू ब्लॉक्स, जैसे हार्ड डिस्क हो गया, ठीक है ना। अब इसको इतना हमें जानने की ज़रूरत नहीं है कि आ, कैसे कर लेता है ट्रांसफ़र, कैसे कर लेता है, क्योंकि ये लंबा टॉपिक है और ये हमारे एग्ज़ाम में नहीं आ सकता। अब सिस्टम यूटिलिटीज़ की बात अगर हम करें, यहाँ पे मैंने आपको बताया ऑपरेटिंग सिस्टम भी हमने पढ़ा, डिवाइस ड्राइवर भी हमने पढ़ा। अब सिस्टम यूटिलिटीज़ की बात हम करते हैं। सिस्टम यूटिलिटीज़ की बात अगर हम करें, सिस्टम यूटिलिटीज़ ऐसा सॉफ्टवेयर है जो कंप्यूटर की लाइफ को बढ़ा देता है, जो कंप्यूटर सॉफ्टवेयर्स की लाइफ को बढ़ा देता है, जो एक ऐसा एनवायरनमेंट प्रोवाइड कर लेता है ताकि हमारे जो भी सॉफ्टवेयर्स है उनकी लाइफ बच जाए, ठीक है ना। जैसे Software requires for the maintenance and supporting enhancing the program and the data in computer, ठीक है ना। यानी एक एक प्रोग्राम के डाटा को एनहेंस कर लेता है, मेंटेन कर लेता है, सपोर्ट कर लेता है या उसकी लाइफ को बढ़ा देता है। जैसे एंटीवायरस, ठीक है ना। आपने आपने बहुत बार सुना होगा कि मैं आपके कंप्यूटर में जैसे ही वायरस घुस जाता है तो आपका कंप्यूटर हैंग होने लगता है, ठीक है ना। तो फिर वो अच्छे से काम भी नहीं कर लेता है। अगर आप उसको बहुत दिनों तक या बहुत आ, मतलब मान लो एक साल तक आप उसके वायरस को नहीं हटाओगे तो आपकी जो मतलब वर्क होगी, आपकी जो ऑपरेटिंग सिस्टम का जो फंक्शन होगा, जो उसकी फ्रीक्वेंसी होगी, जो उसकी आ, मतलब क्षमता होगी काम करने की, वो उतना आ, मतलब नहीं कर लेगा, ठीक है ना। वो धीरे धीरे मतलब हैंग होने की वजह से आप उस पर ज़्यादा काम भी नहीं करोगे। तो एंटीवायरस क्या करता है, जैसे आप उसके जैसे आप अपने सिस्टम में एंटीवायरस का यूज़ कर लेते हो तो एंटीवायरस उस वायरस को हटा लेता है और आपका जो सिस्टम है पहले से नए की तरह फिर से काम करने लगता है अच्छे तरीके से, ठीक है ना। मान लो एक सिक्योरिटी है, एक सिक्योरिटी गार्ड बाहर रखा है, एक कंपनी है, मैंने आपको बताया कि कंपनी में मैनेजर हम रखते हैं जो सारे जैसे वर्कर लेबर्स लेबर्स को भी नज़र रखता है, जे जैसे उसमें इंजीनियर्स हो गए उनका भी नज़र रखता है कि कंस्ट्रक्शन कैसे वहाँ जो गाड़ी वाले हैं उनको वो कैसे काम करे, बिल्कुल एक मैनेजर की तरह वो सारा कुछ देख लेता है, एक ही उसको कहते हैं हम ऑपरेटिंग सिस्टम, ठीक है ना। अब उसके बाद मैंने आपको बताया बाहर मतलब सिक्योरिटी भी होनी चाहिए ताकि उनमें कोई डिस्टर्बेंस क्रिएट ना करे, तो वो होता है सिस्टम यूटिलिटीज़। ये एक एग्जाम्पल के तौर पे मैं आपको बताऊँ, सम यूटीज़ यानी some system utilities are embedded with operating system. कुछ सिस्टम यूटिलिटीज़ पहले से ही होते हैं ऑपरेटिंग सिस्टम में। कैसे मैं आपको समझाऊं, अगर जिसके घर में लैपटॉप नहीं होगा उसको ऐसा आराम आराम से समझ सकता है कि लैपटॉप में पहले से ही ये वायर फायरवॉल पहले से ही इंस्टॉल होता है, ठीक है ना। एक एप्लीकेशन फायरवॉल होती है, ठीक है ना। अगर आप अपने फ़ोन में देखोगे इसमें भी एक सिक्योरिटी का ऑप्शन आता है, सिक्योरिटी की एक ऐप आती है जिसमें हम स्कैनिंग भी करते हैं, वो पहले से ही इंस्टॉल होती है, वो हर एक फ़ोन में पहले से ही इंस्टॉल होती है। तो कुछ ऑपरेटिंग सिस्टम इंस्टॉल पहले से ही होते हैं या कुछ हम जैसे कुछ हम डाउनलोड कर लेते हैं या ख़रीद लेते हैं, ठीक है ना। एग्जाम्पल्स की बात अगर हम करें, एंटीवायरस मैंने आपको बताया, डाटा कंप्रेशन होता है, जो डाटा को कंप्रेस कर लेता है, फाइल्स को कंप्रेस कर लेता है ताकि ये स्टोरेज कम ले लें, उनको भी हम सिस्टम यूटिलिटीज़ कहते हैं। क्यों? जब कम लेने के, जब वो डाटा कम ले लेगा तो हमारा जो सिस्टम है वो आराम से काम कर सकता है, बिल्कुल उसमें उतना लोड भी नहीं पड़ेगा, ठीक है ना, वो बिल्कुल बग नहीं या हैंग नहीं होगा। Cryptographic utilities to encrypt and decrypt files, disk compression utilities to compress the content, जैसे मैंने आपको बताया, डिस्क क्लीनर हो गया, डिस्क बैकअप हो गया, नेटवर्क मैनेजर, ठीक है ना, चेक नेटवर्क कर लेता है। तो ये सारी चीज़ें ये सारी चीज़ें सिस्टम यूटिलिटीज़ में आ जाती है। तो एंटीवायरस की बात अगर हम करें, एंटीवायरस ये अलग सा टॉपिक दे रखा है जे के एस एस बी वालों ने, concept of computer virus and its antivirus, ये हम अलग सा टॉपिक पढ़ लेंगे।
तो अगर प्रोग्रामिंग लैंग्वेज की बात अगर हम करें, जो दूसरा टाइप है फॉर द डेवलपमेंट के बिना पे, it's an artificial language to express the computation and tasks that the computer has to perform. ये एक ऐसी लैंग्वेज है जो कंप्यूटर समझ पाता है, ठीक है ना। ताकि क्यों समझ पाता है, उसको समझ क्यों समझना है ये लैंग्वेज, क्योंकि वो आराम से काम कर सकें, ठीक है ना, वो आराम से अपनी अब अपना पूरा एफर्ट दे सकें। Programming language are used to write a program. Programming language ऐसी लैंग्वेज होती है जो प्रोग्राम लिखने के लिए यूज़ की जाती है, यानी ऐसी लैंग्वेज जो प्रोग्रामर यूज़ कर लेता है प्रोग्राम बनाने के लिए। Which controls the behaviour of computer, जो एक कंप्यूटर की बिहेवियर को समझ पाता है। Each language has a unique set of keywords, ठीक है ना, हर एक लैंग्वेज में अलग अलग सेट ऑफ कीवर्ड्स होते हैं। Programming language should be understood. Programming language ऐसी होनी चाहिए जो समझ सके both by the programmer and the computer, जो कंप्यूटर भी समझ सके और प्रोग्रामर भी समझ सके। A computer understands the language of, अब जो कंप्यूटर मशीन लैंग्वेज समझ पाता है, मैंने आपको पहले भी बताया हिस्ट्री ऑफ कंप्यूटर्स की या जनरेशन ऑफ कंप्यूटर्स में आपने पढ़ा होगा कि कंप्यूटर खाली मशीन लेवल लैंग्वेज समझ पाता है। और मशीन लेवल लैंग्वेज कौन सी होगी, बाइनरी लैंग्वेज, मतलब ज़ीरो एंड वन समझ पाता है खाली, यानी high sorry high and low. While the programmer, अब जो प्रोग्रामर है, जैसे मैं हो गया या आप हो गए हो, ठीक है ना, मान लो आप लोग प्रोग्रामर हो, ठीक है ना, आप एक्सपर्ट हो, आप कंप्यूटर इंजीनियर्स हो, तो आप प्रोग्रामर क्या समझ पाते हो, आप कंफर्टेबल हो विद इंग्लिश लेवल लैंग्वेज, यानी वो भाषा जो आप लोग समझ पाते हो। अब मैं आपको बता दूँ कि जैसे मैंने आपको बताया प्रोग्रामिंग लैंग्वेज, अब कंप्यूटर ये प्रोग्रामिंग लैंग्वेज कैसे समझेगा, आप आराम से पढ़ोगे इसको प्रोग्रामिंग लैंग्वेज, ठीक है ना। लेकिन कंप्यूटर कैसे पढ़ेगा ये zero one zero zero one zero one zero, तो ये हमें नहीं समझ आएगा कि इसका मतलब क्या है, लेकिन कंप्यूटर इसको समझ पाएगा। तो इसी के बिना पे टाइप्स ऑफ लैंग्वेज है, जैसे मशीन लैंग्वेज होगी, असेंबली लैंग्वेज होगी एंड हाई लेवल लैंग्वेज होगी। तो क्या कहता है कि मशीन लेवल लैंग्वेज ऐसी लैंग्वेज है is defined by the hardware of computer, ठीक है ना, यानी अगर इसको हम डिफाइन करते हैं, डिफाइन करते हैं in terms of hardware of a computer, understand easily कर लेता है एक कंप्यूटर हार्डवेयर, ठीक है ना, एक कंप्यूटर इसको ईजिली अंडरस्टैंड कर लेता है, लेकिन डिफ़िकल्ट होता है एक प्रोग्रामर के लिए, ठीक है ना, मेरे लिए आपके लिए डिफ़िकल्ट होता है इस लैंग्वेज को समझना, यानी ज़ीरो वन के फार्म में समझना मुश्किल होता है। Machine level sorry machine language consist of numbers only, obviously zero one numbers ही तो हो गए। Each kind of CPU has its own unique machine level language. अब जो सारा खेल सीपीयू पे होता है, इसकी अपनी मशीन लेवल लैंग्वेज होती है। आल्सो कॉल्ड, जैसे मैंने आपको पहले बताया, लैंग्वेज अलग अलग होती है, अलग अलग प्रोग्राम्स अलग अलग मशीन ये, ये लैंग्वेज बना सकते हैं।
Also called machine code और ऑब्जेक्ट कोड, ठीक है ना। नो ट्रांसलेटर यूज्ड, ऑब्वियसली अगर आप यहाँ से ज़ीरो वन ज़ीरो वन दे दोगे, सीधे कंप्यूटर देखेगा इसको और इसको ट्रांसलेटर की ज़रूरत भी नहीं पड़ेगा, ताकि मशीन इसको समझ पाए, क्योंकि मशीन तो पहले से ही इसको समझ पाती है, तो इसको, इसके लिए ट्रांसलेटर का यूज़ नहीं करते हैं हम, ठीक है ना। अब फास्ट एग्जीक्यूशन, ठीक है ना, फास्ट एग्जीक्यूट यानी जब ये आराम से ट्रांसलेटर का मदद नहीं ले लेती है तो एग्जीक्यूशन ऑब्वियसली फास्ट ही होगा, ठीक है ना। डिपेंड ऑन यूनिक प्रोसेसर, एक ही प्रोसेसर मैंने आपको बताया, इस प्रोसेसर एक इसके लिए अलग मशीन लेवल लैंग्वेज होगी, इसके लिए अलग मशीन लेवल लैंग्वेज होगी। अब असेंबली लैंग्वेज की बात अगर हम करें, it is fall, it is falls in between machine language and high level language. इन दोनों के दरमियान जो दूसरी लैंग्वेज वजूद में आई वो है assembly language, similar to machine level language but easier to program it because they allow the programmer to substitute names for numbers. मगर ये बिल्कुल मशीन लेवल लैंग्वेज की तरह है, लेकिन प्रोग्रामर को ये एक सहूलियत दे देती है, ठीक है ना, एक एलो एलोकेशन दे देती है कि वो इसमें छेड़खानी कर सके, किसमें, प्रोग्राम में, ठीक है ना। प्रोग्रामर इसमें क्या कर लेता है, नेम्स भी ऐड कर लेता है नंबर्स के साथ, ठीक है ना। अब हाई लेवल लैंग्वेज की बात अगर हम करें, ईजियर टू अंडरस्टैंड, हम आराम से इसको पढ़ सकते हैं। जैसे ये हो गए, जैसे मैं यहाँ पे लिख रहा हूँ, ये भी एक हाई लेवल लैंग्वेज है, इसको मैं आराम से पढ़ सकता हूँ, ईजियर टू अंडरस्टैंड। लेकिन जिस दौरान ये मैंने टाइप किया, जिस दौरान मैंने अपने लैपटॉप पे ये ई ए एस जैसे, सॉरी मैं आपको बता देता हूँ, H I H I G H L E V L L A N G U A G E, ये वर्ड्स जैसे मैंने जब मैंने अपने कीबोर्ड पे टाइप किए तो मैंने तो आराम से इसको पढ़ा, वहाँ वहीं पे मैंने इसको पढ़ा, लेकिन कंप्यूटर ने नहीं पढ़ा होगा, उसको समझ ही नहीं आया होगा कि ये लिख क्या रहा है। उसके लिए पहले से हम इसको फिट कर क्या इंस्टॉल कर लेते हैं, ट्रांसलेटर, जो मेरी लैंग्वेज को ट्रांसलेट कर सके कंप्यूटर की लैंग्वेज में, ठीक है ना। फिर आराम से कंप्यूटर इसको समझ पा पाता है कि इसका कहने का मतलब है कि हाई लेवल लैंग्वेज लिख रहा है इस टाइम। तो easier to understand and use for the programmer, and program इसको आराम से यूज़ कर सकता है, but difficult for the computer. जैसे मैंने आपको बताया कंप्यूटर इसको नहीं पढ़ेगा। High level language program needs to be converted, तो उसके लिए क्या हमें करने की ज़रूरत है, इसी लैंग्वेज को कन्वर्ट करने की ज़रूरत है इनटू मशीन लेवल लैंग्वेज, जो मशीन समझ सके, जो कंप्यूटर का समझ सके। कैसे हम कन्वर्ट करते हैं, बाय कंपाइलर और इंटरप्रेटर, उसको हम कहते हैं कंपाइलर और इंटरप्रेटेड, यानी कंपाइलर और इंटरप्रेटर के ज़रिए हम इसको इंस्टॉल कर लेते हैं, तो उस प्रोसेस को हम कहते हैं कंपाइलड और interpreted. Also called source code, इसको हम सोर्स कोड भी कहते हैं। Program written in, program written in high level language.
या program written in programming language. Machine independent language, obviously ये मशीन पे डिपेंड नहीं है। Language translator, also called a language translate, trans, trans, uh, also called a translator software, used to convert a program written in high level language and assembly language to a form that the computer can understand. Language translator नाम से ही पता चलता है, वो ट्रांसलेटर जो लैंग्वेज को ट्रांसलेट करता है, यानी हाई लेवल और असेंबली को ट्रांसलेट करता है इनटू मशीन लेवल लैंग्वेज। अब जो ट्रांसलेटेड प्रोग्राम जो बन गया उसको हम कहते हैं ऑब्जेक्ट कोड, ठीक है ना। अब जो प्रोग्राम पहले से था, अब जब इसको मैंने ट्रांसलेट किया, यानी इसको मैंने तब्दील किया मशीन लेवल लैंग्वेज में, अब जो प्रोग्राम उसके बाद बना उसको हम कहते हैं ऑब्जेक्ट कोड। अब टाइप्स ऑफ लैंग्वेज ट्रांसलेटर वो हो गया असेंबलर, कंपाइलर और इंटरप्रेटर। अब जो असेंबलर और कंपाइलर है, असेंबली इनटू मशीन लेवल, यानी असेंबलर और कंपाइलर जो है ये खाली केवल असेंबली लैंग्वेज को कन्वर्ट करते हैं इनटू मशीन लेवल लैंग्वेज। अब जो इंटरप्रेटर है ये हाई लेवल लैंग्वेज को कन्वर्ट करता है इनटू मशीन लेवल लैंग्वेज। यहाँ पे ध्यान दीजिए, हो सकता है एग्जाम में पूछा जाएगा कि असेंबलर कौन सी लैंग्वेज को कौन सी लैंग्वेज में कन्वर्ट करता है। ओब्वियसली दोनों बाद में मशीन में ही कन्वर्ट करते हैं, लेकिन ये दोनों असेंबली को कन्वर्ट करते हैं, ये इंटरप्रेटर हाई लेवल को कन्वर्ट करता है। अब translated program into machine level language is called object code, ठीक है ना, is called object code. यहाँ पे मैंने आपको बताया कि जब आपने अब ट्रांसलेट किया, सपोज कर लो आपने अब इंटरप्रेटर के ज़रिए इस लैंग्वेज को कन्वर्ट किया इस लैंग्वेज में, मशीन लैंग्वेज में, अब जो लैंग्वेज ये बनी या अब जो ये प्रोग्राम बना उसको हम कहते हैं ऑब्जेक्ट कोड। अब जो हमारा है linker, it is a program that links several objects या modules and libraries to form a single executable program. यानी सपोज कर लो यहाँ पे एक छोटा प्रोग्राम है, दूसरा, तीसरा, इनको एक साथ जोड़कर इनको आपस में लिंक करवा के एक ही चेन बना लेता है ताकि आप में आसानी होगी एक प्रोग्राम को एग्जीक्यूट कराने के लिए इन ए सिंगल फॉर्म, ठीक है ना। ये इतना खास नहीं, इसमें एग्जाम इतने क्वेश्चंस भी नहीं बनते। अब लोडर की बात अगर हम करें, use to load and relocate the executable program from main memory, यानी ये लोड करवा लेना, रिलोड करवा लेना एक प्रोग्राम को, ये इसके लिए किसका यूज़ करते हैं हम, लोडर का यूज़ कर लेते हैं हम, ठीक है ना। अब हमारा जो बच गया, बच रहा है यहाँ पे वो है अबाउट एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर, ठीक है ना। अब वीडियो लंबा होने के कारण एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर हम दूसरे लेक्चर में कवर कर लेंगे, ठीक है ना। I hope कि आप समझ।